नमस्ते दोस्तों, करकराशी के लिए मैं ये टर्रेट कार्ड रीडिंग कर लिए हूँ, 10 जून से लेकर 16 जून तक, मेजर एरिकेनर से मैं आपके लिए कार्ड लेकर आई हूँ, दोस्तों अपना ध्यान रखीगा गर्मी बहुत जादा है, आए देखते हैं टर्रेट कार्ड आपका जो 2nd कार्ड निकल रहा है, Sun, Temperance, Sun, और जो आपका 3rd कार्ड निकला है, वो निकला है, Wheel of Fortune, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये तीनों की तीनों positive कार्ड्स हैं, आप बहुत लगी हैं, क्या आपके positive कार्ड्स निकले हैं, दूसरी बात ने आपको बता राशी का कोई व्यक्ति, Sagittarius राशी का कोई व्यक्ति आने वाला है, और वो आपकी जिन्दगी में उथल पुतल मचा देगा, जो जैसा चल रहा है, उसमें वो अचानक से सब changes ला देगा, वो changes good के लिए, अच्छे के लिए ही होंगे, क्योंकि आपके बाकी सारे cards भी, अच और यह जो sun का card है, इससे एक और बात भी पता लगता है, आपकी life में उतार चड़ाओ भी आने वाला है, just like the sun rises and sunsets, उसी प्रकार उतार चड़ाओ आने वाला है, and so far as I think, जो cards कह रहे हैं, जो tarot cards कह रहे हैं, उससे आप से Sagittarius, धनूराशी का कोई व्यक्ति आने वाला है, आईए देखते हैं, मैं दूसरे deck से देखना चाहती हूँ, आपकी इसके लिए क्या energy आ रही है, आपको किस प्रकार की energy मिल रही है, जिससे आपको सतर्क रहना चाहिए, या enjoy करेंगे आप, आपका जो card निकल रहा है, temple path, आपसे कहा जा रहा है कि आपको इश्वर का रास्त हैं, आपकी life में ऐसा कोई, मैंने कहा न, Sagittarius, धनुराशी का कोई व्यक्ति आने वाला है, जो कि पैसा के आर्थिक संपनेता लेकर आने वाला है, तो already देखिए, energy card में यही आ गया है कि वो व्यक्ति आपकी life में आने वाला है, जो कि आपके लिए पैसा ही पैसा लेकर आने वाला है, Goddess of Moon, और यह जो Goddess of Moon का card निकला है, it is showing, यह मन का कारक है, यह card बता रहा है कि आपका मन बहुत खुश और प्रसंद रहने वाला है, क्योंकि आप जो चीज जैसा चाहते हैं, वैसा ही आपके साथ होने वाला है, इसके अलावा, आपकी life में कोई woman भी आने वाली है, वो Sagittarius woman भी हो सकती है, तो let us see and let us enjoy, wish you all the best friends, see you soon, bye.